आपको 5 लाख रुपए की लोन की आवश्यकता है तो सबसे पहले जन समर्थन पोर्टल पर आना होगा। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। ये केवल आधार कार्ड और मोबाइल नंबर से बहुत ही आसानी से आप 5 मिनट में लोन की स्वीकृति ले सकते हैं। इसमें 6 स्कीम है, आप किसी भी लोन में आप आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले जन समर्थन पोर्टल पर आएंगे तो आपके सामने ये पेज ओपन होगा। इस पेज पर आपको जन समर्थन पोर्टल पर सारी स्कीमें के बारे में बताया जा रहा है और इसमें आपको ब्याज दर बिल्कुल नहीं देनी है। 15 स्कीम दी गई है जिसमें से 7 कैटेगरियों के अंतर्गत लोन दिया जाता है और आप इसमें आप देख सकते हैं, आपको नीचे स्क्रॉल करना है। सबसे पहले आपको बिजनेस एक्टिविटी लोन वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के लिए नीचे चेक एलिजिबिलिटी के विकल्प पर आपको क्लिक करना है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। इस पॉपअप पेज पर आपको दिया गया है कि आप सिलेक्ट एक suitable option which help is guideline better scheme you. अब मैं आपके लिए एक बात बता दूं दोस्तों, अगर आपको ये इंग्लिश में समझ नहीं आ रहा है तो आप यहाँ राइट में देख सकते हैं, इंग्लिश की जगह आप हिंदी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर सकते हैं और हिंदी लैंग्वेज को आप सिलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं एक उपयुक्त विकल्प का चयन करें जो हमें आपके लिए बेहतर योजनाओं का चुनाव करने में मदद कर सके। यानी आप अगर हथकरघा बुनकर के लिए लोन लेना चाहते हैं या फिर मैनुअल सफाई कर्मी के तौर पर या सड़क विक्रेता या फेरी वाले का काम करते हैं, तो इनमें से अगर आपका बिजनेस है तो आप इनमें से सिलेक्ट कर सकते हैं, वरना आप नो पर क्लिक करके यानी अन्य पर विकल्प पर क्लिक करके आप अन्य को सेक्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। अब दूसरा ऑप्शन है कि क्या आप किस प्रकार के व्यवसायिक गतिविधि प्रकार कर रहे हैं या फिर प्रस्ताव रख रहे हैं या कोई नया आपका उद्योग है तो आप नए पर विकल्प पर क्लिक कर सकते हैं। अब अगला विकल्प है, क्या आपने कक्षा 8वीं पास कर ली है? अगर आपने कर ली है, 8वीं की मार्कशीट है आपके पास तो यस पर क्लिक करें, वरना नो पर क्लिक कर सकते हैं। अब मैं यस पर क्लिक करके दिखाता हूं क्योंकि 8वीं पास से नीचे कोई नहीं रहा है आज के टाइम में शिक्षा के माहौल में। अब अगला विकल्प है, क्या आप ईडीपी प्रशिक्षण लिया है? क्या आपने व्यवसायिक गतिविधि लोन योजना से संबंधित कोई, अ, प्रशिक्षण या कोई ट्रेनिंग ली है? अगर आपने नहीं लिया है तो नो पर विकल्प पर क्लिक करें। अब आपको अगले विकल्प में पूछा जा रहा है कि अपने व्यवसाय की प्रकृति का चयन करें। अगर आप उत्पादन करते हैं या यानी कोई भी प्रकार की खेती करते हैं तो उत्पादन से संबंधित कर सकते हैं। व्यवसायिक सेवा, अगर कोई भी प्रकार की सार्वजनिक सेवा का कार्य करते हैं तो उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपका कोई बिजनेस है तो व्यापार पर आपको क्लिक करना होगा। अब आपको अगले विकल्प में पूछा जा रहा है कि आप महिला है या पुरुष है तो आप पुरुष पर विकल्प पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप महिला है तो महिला पर क्लिक कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, अब आपने सिलेक्ट कैटेगरी को सिलेक्ट करना है, यानी आपकी जातियां कौन सी, श्रेणी कौन सी है, आम है या अन्य पिछड़ा वर्ग है या एस सी एस टी है, कौन से। अगर आप जनरल है तो इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग में आते हैं तो इसको सिलेक्ट करें। अब अगला विकल्प है, क्या आप भूतपूर्व सैनिक है या शारीरिक रूप से विकलांग है। अगर आपको शारीरिक विकलांग की समस्या है तो फिर आप यस पर क्लिक कर सकते हैं, वरना आप नो पर क्लिक कर सकते हैं, नहीं पर। क्या आप उत्तरोत्तर उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर या अंडमान निकोबार द्वीप से है, लक्षद्वीप से है या कोई पहाड़ी क्षेत्र या जनजातीय क्षेत्रों से आते हैं तो आप यस पर क्लिक कर सकते हैं। मैं तो नहीं हूं इसलिए मैं नहीं पर विकल्प पर आपको क्लिक करता हूं। अपना स्थान चुने। अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तो यस पर शहरी क्षेत्र को सिलेक्ट करें, अगर आप ग्रामीण हैं तो ग्रामीण को सिलेक्ट करें। अब आपको क्या करना है, आवेदक प्रार्थी के प्रकार को सिलेक्ट करें, यानी आप व्यक्तिगत तौर पर कार्य करते हैं तो व्यक्तिगत आप क्लिक कर सकते हैं। और अब आपको क्या करना है कि अगर आप कोई भी प्रकार का लोन लेना चाहते हैं, यानी आपने अभी 5 लाख रुपए लोन की आवश्यकता है तो आपको यहाँ पर साढ़े पांच लाख रुपए एंटर करने होंगे। क्या करना है, यहाँ पर आपको साढ़े पांच लाख रुपए एंटर करने होंगे। साढ़े पांच लाख रुपए का मतलब आपको मैं आगे बताऊंगा दोस्तों, आप समझिए उसके बाद ही देखना। अब मैंने यहाँ पर साढ़े पांच लाख रुपए का यहाँ पर एंटर कर दिया है, आपको इतने की मतलब 5 लाख रुपए लोन की आवश्यकता है तो यहाँ पर आपको साढ़े पांच लाख रुपए एंटर करना होगा। अब ये पूछ रहा है कि कृपया हमें वह राशि बताएं जो आप अपनी जेब से खर्च कर सकते हैं। तो मान लीजिए अभी आपके पास केवल पचास हजार रुपये ही है जिससे आप अपना खर्चा कर सकते हैं, अपनी जेब से केवल पचास हजार रुपये लगा सकते हैं, तो यहाँ पर पचास हजार रुपये एंटर करना है। अब इसमें क्या करना है, ये बता रहा है कि आवश्यक ऋण की राशि आपको 5 लाख रुपए स्वीकृत की जाइए। अब आपको पात्रता की गणना करने पर वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना होगा। अब क्या है, अब आपके सामने एक नया पॉपअप पेज ओपन हो जाएगा। इसमें बताया जा रहा है कि बधाई हो, आप इसके लिए पात्र हैं और एक व्यवसायिक गतिविधि ऋण लेने की सूची में आपको जोड़ा गया है। यानी आप प्रधानमंत्री Mudra Loan योजना P M M Y योजना के तहत अधिकतम आपको 5 लाख रुपए तक की लोन की राशि स्वीकृत की गई है। इसमें आप ईएमआई की कॉस्ट के तौर पर आप पैसा जमा करवा सकते हैं, यानी मासिक किस्त बनाई गई है जिसमें दस हजार छह सौ बीस रुपया आपको हर महीने आपको पैसा जमा करवाना होगा और 10% आपको ईएमआई के तौर पर छूट दी जाएगी और 5 साल का आपको समय दिया गया है। यानी 10 लाख रुपए तक का अधिकतम लोन ले सकते हैं, जिसमें आप 5 लाख रुपए लोन की आवश्यकता है तो आपको दस हजार छह सौ बीस रुपया हर महीने की किस्त के तौर पर जमा करवाना है और अगले 5 साल तक आपको जमा करवाना है, तो ये लोन आपको स्वीकृत हो जाएगा। आवेदन करने के लिए आपको अब आपको ये लोन चाहिए तो आवेदन करने के लिए आपको लॉगिन करने वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना होगा। लेकिन इससे पहले मैं आपको एक जरूरी सूचना बता दूं जो यहाँ पर जन समर्थन पोर्टल की ओर से दी गई है। उनका मानना है कि सभी ग्राहकों को सूचित किया जाता है कि आवेदकों को सूचित किया जाता है कि इस पोर्टल पर, जन समर्थन पोर्टल पर किसी भी प्रकार का भुगतान नहीं करने को कहता है। इसलिए यह सलाह दी जाती है कि अगर किसी तरह का भुगतान न किया जाए और किसी भी तरह का कॉल या एसएमएस या ईमेल या और जन समर्थन जैसी पोर्टल दिखने वाली वेबसाइट और समय से पहले स्वीकृति दिलाने के बदले भुगतान करने वाली या मांग करने वाली घोटालेबाज और फर्जी वेबसाइट से सावधान रहे। यानी आपके पास किसी भी प्रकार का फर्जी मैसेज आता है या एसएमएस जारी किया जाता है। तो आप जन समर्थन पोर्टल से आप सोच सकते हैं कि इससे सस्ता और इससे स्वीकृत करने वाला ऐसा कोई भी पोर्टल नहीं है। और इस पोर्टल पर आवेदन करने के लिए आपको किसी भी प्रकार का एक रुपये का भुगतान नहीं करना है, कहीं आपको जाने की आवश्यकता नहीं है। इनका मानना है कि आज दुनिया में ऑनलाइन जमाने में फर्जी तरीके से लोगों को लूटा जा रहा है, घोटालेबाजी की जा रही है, तो उनसे आप सावधान रहे। इसके अलावा किसी भी ऐसे क्यूआर कोड का स्कैन ना करें और किसी भी लिंक का इस्तेमाल ना करें तो आपके लिए बेहतर होगा, वरना आपका बैंक बैलेंस जीरो हो सकता है। इसके बाद कोई भी प्रकार की आपको फायदा नहीं दिया जाएगा। अब चलिए बात करते हैं कि लोन किस प्रकार स्वीकृत किया जाएगा। तो आवेदन करने के लिए लॉगिन वाले सेक्शन पर आप क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको दिया गया है कि आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करना होगा। मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करने के बाद क्या करना है दोस्तों, नीचे कैप्चा कोड है, जो कैप्चा कोड यहाँ पर एंटर करना है इसके अंतर्गत है। और फिर आपको मैंने पढ़ लिया है, इस सेक्शन पर क्लिक करके आप स्वीकृति करके ओटीपी प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक बता दूं, इस वीडियो को हमने इसलिए पॉज किया है कि आप अपने द्वारा आवेदन करेंगे तो उस फॉर्म में गलती होने की गुंजाइश ज्यादा है, इसलिए आपको यह बेहतर सलाह है कि आप जन समर्थन पोर्टल की ऑफिशियल वेबसाइट से अपने नजदीक में जन सेवा केंद्र या सीएससी पोर्टल या कोई भी आवेदन करने वाली दुकान है जहां पर फॉर्म अप्लाई किए जाते हैं, पैन कार्ड बनाए जाते हैं या राशन कार्ड बनाए जाते हैं या अन्य कोई भी संबंधित क्रेडिट कार्ड जैसी जानकारियां दी जाती है या बैंक अकाउंट खोले जाते हैं, वहां से आप इसका अप्लाई करेंगे तो काफी सिंपल तरीके से आवेदन किया जाएगा और फॉर्म में गलती होने की गुंजाइश जीरो हो जाती है। इसलिए हमारी बेहतर सलाह यही है कि एक बार आवेदन होने के बाद बार बार आवेदन इस पोर्टल से नहीं कर सकते, इसलिए आप जन सेवा केंद्र सीएससी पोर्टल पर जाकर ही आवेदन करेंगे तो आपको लोन लेने की स्वीकृति जल्द मिलेगी। और इस जन समर्थन पोर्टल पर कई सारे लोन आपके लिए दिए गए हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि आप mudra Loan स्कीम के तहत ही लोन ले सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारी योजनाएं जिसके लिए कृषि ऋण लोन भी ले सकते हैं। किसान अपनी उपज के लिए अच्छी किस्म के बीज खरीदने के लिए बीज भंडारण संस्थान के लिए लोन ले सकता है, व्यवसायिक गतिविधियों के लिए लोन ले सकता है, जैसे बुनकर का कार्य है या प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम है, स्ट्रीट वेंडर का काम करते हैं तो आप लोन ले सकते हैं, या फिर शिक्षा का कोई लोन लेना चाहते हैं तो शिक्षा का लोन भी यहाँ पर उपलब्ध है। यानी आप अपनी शिक्षा को आगे बेहतर करना चाहते हैं और आपके पास पैसा नहीं है तो जन समर्थन पोर्टल पर आकर प्रधानमंत्री जी द्वारा शुरू की गई इस वेबसाइट से अच्छा खासा लोन ले सकते हैं और कम ब्याज पर मिलेगा और बिना किसी गारंटर के आपको लोन दिया जाता है। अब मैं ये समझता हूं कि आपको इस वीडियो में जो भी इंफॉर्मेशन बताई है वो आपको अच्छी तरह क्लियर हो गई है कि जन समर्थन पोर्टल से आप सिर्फ आधार कार्ड से 5 लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं, स्वीकृत भी किया जाता है। आपने यहीं पर चेक किया है। इस वीडियो से कुछ भी इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आई है तो कमेंट करके आप जरूर बताएं और चैनल पर आप नए हैं तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे तो ऐसी नोटिफिकेशन आपके पास दोबारा पहुंचेगी, तभी आपको नई इन्फॉर्मेटिव जानकारियां मिलेगी। Thank you, धन्यवाद।